फ्रेंड्स मैं डॉक्टर ग्यासुद्दीन। आज हम बात करेंगे उल्टी के बारे में। उल्टी क्यों होता है, ulti hone ke karan क्या है, किस कारण से उल्टी होता है। उल्टी एक ऐसा रिफ्लेक्स है जो मस्तिष्क के संकेत पर काम करता है। उल्टी के संकेत शरीर में कई उत्तेजनाओं से उत्पन्न होती है। गंध, स्वाद, विभिन्न बीमारियां, भावनाएं, डर, दर्द, जलन आना जैसे शारीरिक परिवर्तन, मोशन सिकनेस, गर्भ अवस्था, पहली तिमाही तनाव, पित्ताशय की बीमारी, दिल का दौरा, संक्रमण, अधिक भोजन करना, ब्रेन ट्यूमर, कैंसर, अल्सर, विषाक्त पदार्थ का सेवन करने से भी होता है। अक्सर सिर दर्द, फूड पॉइजन या पेट में किसी समस्या के कारण जी मिचलना या उल्टी आने की शिकायत होती है। उल्टी कई कारणों से भी आ सकती है। उल्टी आना या जी मिचलना कई बार सामान्य होता है, जो कई बार किसी गंभीर रोग के कारण भी हो सकते हैं। ऐसे में बेहतर है कि उल्टी आने के कारण, लक्षण और इलाज के बारे में जानें। क्या है उल्टी मितली? उल्टी कोई बीमारी नहीं है, बल्कि एक प्रक्रिया है जो कि वीकनेस के कारणों से होती है। मेडिकल भाषा में इसे मोसिस कहते हैं। उल्टी आने पर पेट के अंदर मौजूद पदार्थ मुंह के रास्ते बाहर निकल जाते हैं, जबकि जी मिचलना का मतलब होता है कि आपको उल्टी आने जैसा महसूस हो रहा है। हालांकि वास्तव में उल्टी आती नहीं है। उल्टी और जी मिचलने के कई कारण होते हैं और हर उम्र के लोगों को यह होता है। मतली और उल्टी दोनों ही मस्तिष्क के उसी भाग द्वारा नियंत्रित की जाती है जो अनैच्छिक शारीरिक कार्यों को नियंत्रित करता है। उल्टी एक ऐसा रिफ्लेक्स है जो मस्तिष्क के संकेत पर काम करता है। उल्टी के संकेत शरीर में कई उत्तेजनाओं से उत्पन्न होता है, जैसे कई बार पेट और गले में जलन होती है, जिसके कारण उल्टी और मतली जैसे महसूस होता है। पेट की परत या गले में होने वाली जलन जैसे समस्याओं के कारण इसोफेजाइटिस या तीव्र गैस्ट्राइटिस जैसे समस्याएं होने लगती है। माइग्रेन या गंभीर सिर दर्द के कारण भी उल्टी आती है। खोपड़ी के अंदर दबाव बढ़ने से भी उल्टी आती है। इसमें किसी बीमारी या चोट से मस्तिष्क में दबाव बढ़ता है तो उल्टी जैसे महसूस हो सकता है। थकान महसूस करने पर, शरीर का तापमान बढ़ने से, अधिक तेज धूप में घूमने या शरीर में गर्मी के कारण डिहाइड्रेशन होने से भी उल्टी महसूस हो सकती है। यदि आपको गैस्ट्रोइसोफेगस रिफ्लक्स बीमारी है तो उल्टी आ सकती है। पेप्टिक अल्सर यानी पेट में छाले होना, यह पेट की अंदरूनी परत में जलन पैदा करते हैं जो अधिक फैलने से पेट की रक्षात्मक परत को नुकसान पहुंचते हैं, उससे उल्टी और मितली आने लगती है। कुछ दवाओं के सेवन से भी उल्टी आने की समस्या हो सकती है। पेट में किसी प्रकार का संक्रमण, जलन, पेट में ऐंठन, बुखार, ठंड लगना, रोटा वायरस से फैलने वाले संक्रमण इत्यादि भी उल्टी का कारण बन सकते हैं। फूड पॉइजन के कारण भी उल्टी होने की समस्या होती है। प्रेगनेंसी के दौरान भी महिलाओं को उल्टी होती है, जो एक सामान्य प्रक्रिया है। हार्ट अटैक आने पर भी कुछ लोगों को उल्टी और मतली होती है। ऐसे ही उल्टी की बीमारी होती है। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें। Thank you.